जब भी पाकिस्तान फंसता है बाहर जाकर, यानी कि सेना कंट्रीज में, तो सिर्फ एक ही इंसान उसे नजर आता है, एक ही इंसान है जो पाकिस्तान टीम को दिखाई देता है और एक ही इंसान है जो उसे डूबती हुई पाकिस्तान की नैया को बचाता है। नाम है Mohammad Rizwan. वो Rizwan जिन्हें Shan Masood ने पहले टेस्ट में खिलाया भी नहीं था, उनसे ऊपर मोहम्मद सरफराज जो कि पाकिस्तान के पहले कैप्टन भी थे और ICC champions trophy winner captain थे, उन्होंने जिन्होंने डोमेस्टिक में परफॉर्म किया, जिन्होंने पाकिस्तान की जब होम टेस्ट सीरीज हुई थी उसमें परफॉर्म किया था, उन्हें मौका दिया था। लेकिन मिचेल स्टार्क के आगे उनकी एक ना चली, दोनों इनिंग में बल्ला खामोश रहा, तो दूसरे टेस्ट मैच में उन्हें बिठा दिया गया, दूसरे में भी और तीसरे में भी। दूसरे में भी Mohammad Rizwan, खैर कंट्रोवर्सी हुई थी, कहते हैं कि Mohammad Rizwan आउट नहीं थे, उन्होंने ब्रूज दिखाया कि भाई देखो यहाँ पर बॉल लगी थी, बट एक्चुअल में वी ऑल नो दैट के वो ग्लव पे लग के गई थी और जब ग्लव पे बॉल लग के जाती है तो आउट दिया जाता है। वो पिछले मैच में हुआ था, पिछले मैच की कहानी थी। लेकिन तीसरा टेस्ट मैच आता है, आखिरी टेस्ट मैच जो कि सिडनी में खेला जा रहा है। इस टेस्ट मैच में पाकिस्तान टीम एक बार फिर से खराब दौर में आ गई थी। सैंतालीस रन पर उसके चार विकेट गिर गए थे। ऐसा लग रहा था कि मानो शायद सौ भी ना पकड़ पाए। फिर Mohammad Rizwan और Agha Salman आते हैं। Mohammad Rizwan एक शानदार काम कंपोज्ड वाली पारी खेलते हैं और उस पारी की बदौलत जो पाकिस्तान टीम है वो अच्छे स्कोर तक पहुंचती है, 200 के करीब उसका स्कोर पहुंच जाता है। आगे Aamer Jamal ने जो किया वो वाकई में काबिल तारीफ है। Aamer Jamal ने जो किया वो याद रखा जाएगा। इसलिए Mohammad Rizwan की पारी की भी ज्यादा अहमियत इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि अगर वो शायद नहीं संभालते तो Aamer Jamal को कॉन्फिडेंस नहीं आता। Agha Salman और Mohammad Rizwan की जो फिफ्टीज थी वो बहुत काम आई। लेकिन ऐसा नहीं कि Rizwan ने पहली बार किया हो, क्योंकि सेना कंट्रीज में जब जब पाकिस्तान फंसा है तब तब Rizwan ने आके उनको बचाया। मैं आपको बताता हूं, पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेल रहा था। ऑस्ट्रेलिया के अंदर चौरानवे रन पर पांच विकेट गिर गए थे, आधी टीम पवेलियन लौट चुकी थी। फिर Rizwan आते हैं और पचानवे रन मार के चले जाते हैं। शतक नहीं आता है, लेकिन कुछ नाइंटीज जो होती हैं वो शतक से ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं और ये भी कुछ वैसे ही थी। फिर आता है इंग्लैंड की कहानी। इंग्लैंड में पाकिस्तान के 120 रन पर पांच विकेट गिर गए थे, यानी कि आधी टीम 120 रन पर पवेलियन लौट गई थी। Mohammad Rizwan फिर आते हैं और बहत्तर रन मारकर चले जाते हैं। अगले मैच में, यानी कि एक मैच और है जो इंग्लैंड में खेला गया था, इसमें भी पिछहत्तर रन पर पांच विकेट गिर गए थे, महज पिछहत्तर रन पर पांच विकेट, आधी टीम चली जा चुकी थी और फिर ये पचासा जड़ जाते हैं, तिरपन रन Mohammad Rizwan जड़ के जाते हैं। अगला मैच न्यूजीलैंड में था, यानी कि ऑस्ट्रेलिया आपने खेल लिया, इंग्लैंड आपने खेल लिया, अब न्यूजीलैंड में पाकिस्तान फंस गया था क्योंकि भैया पचासे पर ही पांच विकेट गिर गए थे, बावन रन पर पांच विकेट हो गए थे। तो Mohammad Rizwan आते हैं और इकहत्तर रन मारकर चले जाते हैं। फिर न्यूजीलैंड का मैच होता है और न्यूजीलैंड में इस बार चौहत्तर रन पर चार विकेट हो गए थे, तब Rizwan आते हैं, साठ रन मारकर चले जाते हैं।
फिर न्यूजीलैंड का एक और टेस्ट, आखिरी टेस्ट था ये, इस आखिरी मैच में, इस आखिरी मैच में तिरासी पर चार विकेट हो गए थे और बाबा आ, आ, बाबर के उस वक्त के भरोसेमंद साथी Mohammad Rizwan आते हैं, इकसठ रन मारकर वो भी चले जाते हैं। और अब ऑस्ट्रेलिया की बारी थी। ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते हुए सिडनी के अंदर Mohammad Rizwan ने सैंतालीस पर चार विकेट हो गए थे, फिर अठासी रन मारे, Agha Salman ने भी पचासा जड़ा और उसकी बदौलत Aamer Jamal ने आखिर में बयासी रन की पारी खेली, वो भी काबिल तारीफ है क्योंकि नंबर नौ पे आने वाला एक गेंदबाज होता है ना, और उसने क्या कमाल की पारी खेली बयासी रन की, जिसकी बदौलत Pakistan 313 रन बना पाया। वो Pakistan जो ऐसा लग रहा था कि सौ डेढ़ सौ पे निपट जाएगा, उसने दुगने से भी ज्यादा रन बनाए, उम्मीदों से ज्यादा परफॉर्म किया क्योंकि Mohammad Rizwan ने बचाया और Aamer Jamal ने कारनामा करके दिखाया। आपको क्या लगता है कि क्या वाकई में Rizwan की जगह पक्की हो गई है या अभी भी डोमेस्टिक में या फिर होम सीरीज में Pakistan सरफराज को देखेगा, वो परफॉर्म करेंगे और फिर वो Rizwan को रिप्लेस कर पाएंगे? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। जाते थे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं।